नमस्कार दोस्तों, ambey services चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। आज की जो हमारी वीडियो है वो tis work पे है। कृपया चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़्यादा से ज़्यादा करें। आज की जो हमारी वीडियो है वो tis work पे ही बनी हुई है, जिसमें हम आपको बताएंगे कि टाटा इंडिकैश में ऐसा होता है कि आपको ये tis work, जैसे कि सामने glass door work, UPS battery रखने के लिए या फिर पार्टीशन करके मशीन के पीछे ups battery रखने के लिए Earthing कराना आपको होता है, पावर सप्लाई बोर्ड आपको लगाना होता है। बाकी कंपनी काम जो करती है वो सिर्फ और सिर्फ ब्रांडिंग करती है, आपके एरिया में मशीन इंस्टॉल कर देती है, आपके लोकेशन पे ups battery का connection कर देती है। तो आ, आपका इस तरीके से जो है ये साइड लगाती है। बी सेट आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ऊपर में एक बी सेट एंटीना लगा या फिर वीपीएन जो भी है। तो जो ये प्लान है वो सिर्फ और सिर्फ एक लाख दस हज़ार रुपये सिक्योरिटी मनी पे है। वर्किंग कैपिटल आपका जो है कि दो लाख रुपए होगा। कमीशन आपका आठ रुपये पर ट्रांजेक्शन कैश विड्रॉल पे होता है, दो रुपये नॉन कैश यानी नॉन फाइनेंशियल, और ये फाइनेंशियल, और मेंटेनेंस जो है फ्री लाइफ टाइम रहेगी। कृपया ये हमारा नंबर है, आप हमारे नंबर पे कॉल करके हमसे ज़्यादा जानकारी भी ले सकते हैं एटीएम लगवाने के लिए। तो जो glass door का काम होता है, आप सपोज that आपने एटीएम लगवाने का प्रोसेस कर दिया, सिक्योरिटी मनी आपने एक लाख दस हज़ार दे दिया कंपनी को, तो अब सिक्योरिटी मनी देने के बाद आपको करना ये होता है कि इस तरीके का गेट glass door work जो है ये आपको खुद कराना है, कंपनी करके नहीं देगी। और पेंट भी आपको खुद कराना है, हो सकता है आप वाइट कलर कराएं चाहे क्रीम कलर कराएं, वो आपके ऊपर डिपेंड करती है। और इस तरीके से ये होता है glass door का वर्क। अब जो कुछ लोग, जैसे किसी किसी की दुकान छोटी होती है, किसी की दुकान बड़ी होती है, जैसे किसी का दुकान छः फीट में ही आ, अंदर की तरफ गहराई है, तो उसमें करते क्या है लोग कि आ, इस तरीके का बॉक्स बना लेते हैं वेंटिलेशन, जैसे कि आप जाली जाली दिख रहे होंगे, इसमें दिख ही रहे होंगे, तो इस तरीके का वेंटिलेशन बॉक्स बना लेते हैं और उसके अंदर यूपीएस मॉडेम और नीचे साइड में battery लग देते हैं, ये सामने दिख रहा है आपको, और इसी में बोर्ड का connection दे देते हैं। तो ये इस तरीके से रखने के बाद इसको लॉक करके रखा जाता है ताकि ये सेफ्टी रहे, कोई कस्टमर आपका battery यूपीएस कहीं कोई चोरी ना हो जाए, इसकी वजह से ऐसा किया जाता है। इन केस अगर आपके पास ज़्यादा स्पेस है तो आप पार्टीशन करके डोर बना लीजिए, गेट एक पीछे बैक रूम बना करके आप उसमें ये चीज़ें रख सकते हैं, आगे की साइड में मशीन हो जाएगी। तो इस तरीके से आप यूपीएस बॉक्स का आप देख ही रहे हैं, दो पार्टीशन में बनाया गया है, ऊपर की साइड में यूपीएस और मॉडेम रखा गया है, इसको मॉडेम बोलते हैं और इसको यूपीएस बोलते हैं। और ये आपका बोर्ड लगा हुआ है और तीन battery जो है नीचे की साइड में रखी गई हुई है। तो इस तरीके से आप बना करके लगा सकते हैं। और जो आप एटीएम जो होता है वो डिवोल्ट कंपनी की कंपनी देती है मशीन, या तो हो सकता है कि आपको एनसीआर कंपनी की मशीन देती है। कुछ लोग कहते हैं कि मशीन हम आ, लगवाते टाइम ध्यान नहीं देते हैं और दीवार से चिपका के लगाने की कोशिश करते हैं। तो जब भी आप स्पेस का ध्यान रखें तो आ, मेरे तरफ से ये ज़रूर रहेगा कि आप जो है आ, इसके बारे में ज़रूर सोचिएगा, जो कि आपका एटीएम का स्पेस होना चाहिए। जैसा कि यहाँ वीडियो में आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे एटीएम लगा हुआ है, ये बैक रूम है। ये बैक रूम के पीछे जो है यूपीएस battery रखा हुआ है और ये सामने में सिर्फ एटीएम है। ये एनसीआर की मशीन है। पिछली मशीन जो हमने दिखाई थी वो आपकी ये डिवोल्ट की मशीन है, लेकिन ये वाली हमारी मशीन जो है वो एनसीआर की मशीन है। तो एनसीआर की दोनों मशीनें मिलती हैं आपको, जो चाहे वो आप ले सकते हैं। तो एनसीआर की मशीन आप देखिए, जैसे वीडियो में दिखाया गया है कि दीवार से कितना हट करके ये जो है स्लाइड होके बाहर आता है। और ये गेट आप जो देख रहे होंगे इसके बगल में इतना कम से कम स्पेस होना चाहिए, लगभग लगभग मान के चलिए कि कम से कम 35 सेंटीमीटर जगह होना चाहिए, 30 सेंटीमीटर, तभी ये गेट ओपन होता है। जब ये स्लाइड होकर के बाहर आता है तो इसमें टच होता है, तो काम करने में भी दिक्कत आ सकती है। तो इस चीज़ को बाहर थोड़ा ओपन रखेंगे, जब ऐसे बाहर ओपन की तरफ रहेगा तो ये आराम से बाहर की तरफ ये रेक चलाएगा। तो ये चीज़ें बतानी बहुत ज़रूरी थी ताकि कुछ लोगों को ये अवेयर रहे कि हमें मशीन किस पोजीशन में लगानी है। तो ये हमा, हमारा वीडियो बनाने का पर्पज़ यही था कि ताकि आप जो है माइंड में काफ़ी कंफ्यूजन रखते हैं कि चार फीट में हो जाएगा या तीन फीट में हो जाएगा, तो ये मशीन ही कम से कम आपकी जो है कि आ, दो फीट की चौड़ी होती है और एक एक फीट जो है इधर लेफ्ट और एक फीट राइट का स्पेस चाहिए होता है, तब जा कर के मशीन अगर ये बाहर स्लाइड आता है तो इधर इंजीनियर भी कर सके, मशीन को बना सके। तो इस तरीके का जो है हमारा आज का वीडियो यही है और इसी में हम आपको बता रहे थे। और ये डी बोल्ट की मशीन है, तो डी बोल्ट की मशीन में यही है कि ये इस तरीके का मशीन है, ये भी स्लाइड होकर बाहर आएगा, तो इसमें भी जगह साइड साइड एक एक फीट देखिए छोड़ा गया है ताकि काम किया जा सके। और जो आपका जब रेडी होता है मशीन तो कंपनी इस तरीके का ब्रांडिंग करती है। कंपनी ये बोर्ड अब नहीं देती है, ये अपना एटीएम लगाती थी तब का है, लेकिन कंपनी आपको इस तरीके का बोर्ड देगी। आपका एरिया जो भी होगा, यूपी से होंगे, बिहार से होंगे या फिर अदर केरला, कर्नाटका, तो वो आपके लैंग्वेज के हिसाब से यहाँ पे लैंग्वेज लिखा होगा। ये हालांकि बंगाल की है तो ये बंगाली लैंग्वेज में लिखी हुई है। आप यूपी से होंगे तो हिंदी में लिखा होगा, और अगर आप कर्नाटका से होंगे तो उनका लैंग्वेज अलग है, तमिल से होंगे तो उनका लैंग्वेज अलग है। तो इस तरीके से आपका सामने का लुक तब जा करके बनता है। Glass door इसलिए चाहिए होता है कि ये ब्रांडिंग जो है कंपनी खुद करती है, आपको स्टिकर लगाने की जरूरत कंपनी ये देगी। अंदर इस तरीके का भी अंदर मशीन के पास में कंपनी लगाती है कि स्टिकर ऊपर में यहाँ पर, और आपका ये अंडर सर्विलेंस कैमरे के बारे में बताती है। और ये यहाँ पे एक स्टिकर होता है, एक एक पीछे इसका स्टिकर होता है जिसपे आरबीआई गाइडलाइंस होते हैं और इस पे लिखा होता है कि हम सभी बैंकों के कार्ड को एक्सेप्ट करते हैं और हमारे यहाँ जो है कैश उपलब्ध रहता है। हालांकि इस पे ये कैश उपलब्ध लिखा नहीं रहता, मतलब हमारे एटीएम में आप किसी भी कार्ड का प्रयोग कर सकते हैं, इसका मतलब यही है। हमारा जो है मोबाइल नंबर ये है, कृपया अगर आपको लगे कि आपको atm franchisee चाहिए तो हम atm franchisee आपको दे सकते हैं। लेकिन आ, रेंट पर्पज़ से अगर किसी को कॉल करना हो तो कृपया ना किया करें कॉल। रेंट पर्पज़ से प्राइवेट एटीएम कोई भी आपके लोकेशन पे एड्रेस पे जो है एटीएम नहीं लगाती है। फ्रेंचाइजी ही मॉडल हम दे पाएंगे, तो कृपया हमें फ्रेंचाइजी के लिए ही कॉल करें। Thank you so much, video अंत तक देखने के लिए काफ़ी आपको धन्यवाद। Thank you.